नमस्कार दोस्तों मैं हुआंको नड़ाब देख रहे हैं AD Techify दोस्तों पिछले कुछ दिनों से मैं अपने कंप्यूटर में कोई भी काम नहीं कर पा रहा था और वीडियो में मैं YouTube में अप्लोड नहीं कर पा रहा था जिसके regarding दूसरे एक वीडियो में आपको detailed analysis करके सब कुछ बताऊंगा actually मैं लगभग एक साल से ये जो problem है मेरे PC में मैं face कर रहा था बहुत सारे major PC components को change करने के बाद भी जब मुझे कोई भी permanent solution नहीं मिल रहा था तब मुझे पता चला कि मेरा जो power supply है वो ही actually problematic है तो finally मैं इस वीडियो में आप सभी लोगों के लिए लाया हूँ best budget power supply unit की unboxing and overview तो चले ये दोस्तों बिना कीसी देरी करते हुए वीडियो को शूरू करते हैं तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं ये है N.T.Sports की value series power supply VS 450L यहाँ पर box में कुछ key specifications लिखा है like continuous power supply 120 mm का बड़ा fan मिलता है इसमें और 2 years का warranty मिलता है इस particular model का month of import है June 2023 मतलब latest model है और इसका MRP है 2400 रुपए लेकिन market में काफी कम में आपको मिल जाएगा इससे जो कि वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा लेटर आन पीछे आप detailed features and specifications देख सकते हैं सारे necessary connectors आपको मिल जाता है like 24-pin motherboard connectors, 8-pin CPU connector आपको मिलता है यहाँ पर और PCIe के लिए 8-pin connector मिलता है जो की graphics card में लगता है जो भी power hungry graphics card है उसके लिए यहाँ पर 4 SATA power connector मिलता है और 2 molex connector मिलता है SSD और hard drive को connect करने के लिए और जो input wattage है आप देख सकते हैं यह आपर वीडियो को pause करके यह maximum 12 volt में 35 ampere तर deliver कर सकता है चलिए box को सबसे पहले unbox करते हैं जैसे कि देख सकते हैं यह properly sealed package में आता है ताकि बाहर से इसको temper नहीं किया जा सके और दोस्तों इसको unbox करने से पहले आप एक बार देख लीजिए कि जो seal है वो intact है या नहीं चलिए seal को break करते हैं और देखते हैं अंदह में क्या क्या मिलता है तो box packaging दोस्तों काफी अच्छा है देख सकते हैं सबसे पहले आपको एक user manual कम warranty card मिल जाता है जहां पर warranty information है और जो basic connector introduction है सब कुछ यहां पर मिल जाता है आप इस manual को पर सकते हैं अगर आपने पहले गभी PC wheel नहीं किया है और अगर PC wheel के regarding आपके पास knowledge है तो I guess यह manual आपके कोई काम की चीज़ नहीं है power card मिलता है जिसका quality काफी अच्छा है देख सकते हैं काफी durable power supply है particularly molded connectors है यह मुझे काफी अच्छा लगा और उसके बाद जो bubble wrap है उससे जो है protected है power supply और नीचे आपको एक warranty registration card मिलता है जिसके माधिम से आप इसको online warranty इसका register कर सकते हैं लेकिन मुझे लगता है इसका कोई जरुवत नहीं है अगर आप Amazon से खरीदते हैं और दोस्तों यहाँ पर good to see कि इसमें कुछ cable ties मिलता है और जो cabinet है उसमें लगाने के लिए 4 screws मिलता है along with the silica gel ताकि जो screws है उसमें corrosion ना हो अब चलिए देख लेते हैं जो power supply है उसको unwrap करके देखिए दोस्तों जो first impression है वो काफी अच्छा है 12 volt 35 amp और यहां पर आप देख लीजिए जो warranty seal है वो properly intact है या नहीं अगर वो broken होगा तो आपको warranty नहीं मिलेगा पीछे आप देख सकते हैं AC 220 volt का socket मिलता है 3 pin socket और इसके अंदर जो सारी electronics है वो सब कुछ आप यहां पर देख सकते हैं तो चलिए दोस्तों एक बार zoom करके देख लेते हैं कि अंदर हमें कैसा electronics मिलता है दोस्तों एक चीज़ मुझे काफी अच्छा लगा कि यहां पर black PCB मिलता है जैसे कि देख सकते हैं मुझे लगता है कि जो latest manufacturing units है वहां पर black PCB दिया गया है पहले yellow PCB दिया जाता था और जो power switch है वो latest units में नहीं मिलता है सारे components देख सकते है capacitors, mosfets, transformers जो high frequency transformers है और जो heat sink है वो भी आप देख सकते है बहुत अच्छा thick wire का coil दिया गया है जो सारे wearing है वो भी अच्छा quality का है और यहां पर bridge rectifier single package unit में मिलता है जो की premium boards में ही दिया जाता है उपर anti sport का खुद का fan है exhaust fan सारे capacitors आप देख सकते हैं य components का quality तो काफी अच्छा है क्योंकि कोई भी electronic device जब तक आप अंदर से नहीं देखेंगे उसका quality का अंदाजा नहीं लगेगा और दोस्तो इस power supply का best buying link आपको वीडियो के description पर मिल जाएगा so definitely go check it out और दोस्तो fan में यह जो grill दिया गया है यह भी काफी अच्छा quality का है और इस से जो ventilation है वो काफी ज्यादा improved हो जाता है previously जो good quality power supplies था उसमें body में ही grouping किया जाता था लेकिन उससे ventilation अच्छा नहीं मिलता था तो यह काफी अच्छा चीज़ है तो चलिए देख लेते हैं cables देखें दोस्तों cables में जो दो cable है अब यह देख सकते हैं यहाँ पर आपको nylon braided mesh म ना देता है तो चलिए देखते हैं सारे cables हमको सई से मिलता है या नहीं सब सब पहले दोस्तों जो motherboard की 24 pin connector मिलता है 20 plus 4 वो connector मिलता है जिसका quality जो connectors का quality है वो काफी अच्छा है और कोई भी cheap power supply में आपको ऐसा quality नहीं मिलता है और उसी के साथ 8 pin GPU power connector मिलता है अगर आपके board में ऐसा कोई GPU लगा है जिसका dedicated power requirement है तो on that case आप इसको use कर सकते हैं और जो सारे hard drive और SSGs को connect करने के लिए और power देने के लिए जो सारे connectors है वो मिल जाता है 4 SATA connectors and 2 molex slash IDE connector मिल जाता है molex connector को use करके आप cabinet fans को power दे सकते हैं और जो CPU connector है 12 volt का वो आपको 8 pin मिल जाता है और यह convertible है काफी अच्छा चीज है आप इसको 8 से 4 pin में भी convert कर सकते हैं इसकी मेरे board में 4 pin CPU connector लगता है तो मैं उसको convert करके भी लगा सकता हूँ तो यह काफी अच्छा चीज है और इस board को cabinet में लगाने के बाद देख सकते हैं दोस्तो लुक जो है काफी premium आ रहा है यहाँ पर और दोस्तो बहुत ही जल्दी मैं एक upcoming video बनाऊंगा जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो मेरा system है उसका मैं पूरा full troubleshoot किया एक साल तक problem को face करने के बाद ताकि अगर आपकी system में भी ऐसा problem आ रहा है तो आप बहुत ही आसानी से उस problem को fix कर सके और दोस्तो anti-sport का यह power supply Amazon में काफी popular है around 4.5 star का rating है और यह आपको easily 1700 से लेके 1900 रुपए के अंदर मिल जाएगा लाइक कीजिए और कोई भी सवाल या सुजा हो आप comment section पर जरूर बताएए मैं आपको जरूर help करूँगा इसका best buying link दोस्तो आपको वीडियो की description पर मिल जाएगा और इसी तरह की unique tech related content पाने के लिए एडिटेकीफाई जैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए तो वीडियो को अंतक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तो मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में